हेलो दोस्तों, मैं सोनम, Gyan darshan GS academy में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोग को बिहार एसआई, बिहार पुलिस, मद्य निषेध, एसएससी जीडी और यूपीपीसीएस और बीपीएससी सबके लिए मैं क्वेश्चन set एक तैयार की हूँ। सभी में मतलब काम आएंगे। मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है, जैसे कि आपका क्या बोलते हैं, प्राचीन इतिहास से मैं आज क्वेश्चन डालने जा रही हूँ और आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर दीजिए दीजिएगा जहाँ तक संभव हो, नहीं तो इसका मैं आंसर भी कराती जाऊंगी ताकि आप लोगों को आसानी से समझ में आए। मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूले। और चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आज का मतलब प्राचीन भारत के इतिहास से मैं क्वेश्चन पूछती हूँ। एक क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातत्ववेत्ता ने पहली बार भीमबेटका को, गुफा को देखा और उसके शैल चित्रों के प्रागैतिहासिक महत्व को खोजा, तो कौन थे वो? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये माधव स्वरूप वत्स थे या एच डी संकलिया थे या बी एस वा, वाकर वाकर थे या बी एन मिश्रा। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो आपका बी एस वाकर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है निम्नलिखित में से किस स्थान पर मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिले हैं? औदे में, बोरी में, बागोर में या लखनिया में? तो इसका आंसर जो होगा बागोर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। सती प्रथा का प्रथम अभिलेख साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? एरण से, जूनागढ़ से, मंदसौर से या सांची से? तो ये हो जाएगा आपका एरण से। उसके बाद हम देखते हैं आवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं कहाँ से? बुर्जीहोम से, कोल्डीवा से, ब्रह्मगिरी से या सगनाकलू से? तो ये जो है आपका हो जाएगा बुर्जीहोम से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? बाघ है, अजंता है, अमरावती है या भीमबेटका? तो इसका आंसर जो है भीमबेटका हो जाएगा। संस्कृत के कवि और नाटककार कालिदास का उल्लेख कहाँ हुआ है? ये है पुलकेशिन टू के ऐहोल अभिलेख में या मिहिर भोज के ग्वालियर अभिलेख में या कुमार गुप्त के कर करमदंडा शिवलिंग अभिलेख में या चंद्रगुप्त टू के मथुरा स्तंभ लेख में? तो ये जो है पुलकेशिन टू के ऐहोल अभिलेख में हुआ है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ क्वेश्चन है, आप आगे बढ़े, आप इसका आंसर जरूर दीजिएगा। आगे देखते हैं सिंधु घाटी की सभ्यता के किस पुरास्थल से नाव के चित्र या मॉडल प्राप्त है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह। बीपीएससी, एसआई और मतलब bihar daroga और यूपीपीसीएस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये मैं निकाल चुन चुन के क्वेश्चन निकाली हूँ कि कहाँ से क्वेश्चन क्या पूछता है, ठीक है। धौलावीरा एवं भगतराव है, हड़प्पा एवं कोटजी है, मोहनजोदड़ो एवं लोथल है, कालीबंगा और रोपड़ है। तो ये हो जाएगा मोहनजोदड़ो एवं लोथल।
आगे बढ़ते हैं, हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये ये है गुजरात में, हरियाणा में, राजस्थान में या उत्तर प्रदेश में? तो इसका आंसर जो है उत्तर प्रदेश होगा, ठीक है। आगे हम देखते हैं कि कुट को मिलान करना है। एक एक तरफ लिखा हुआ है सिंधु घाटी सभ्यता, उत्तर वैदिक समाज, वैदिक समाज, मध्यकाल, चारागाह, दूसरा तरफ चारागाह, जमींदार, कृषक, नगरीय। तो ये जो है सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो कैसा था? तो ये हमारा नगरीय था। उत्तर वैदिक समाज कैसा था? तो ये कृषक था। वैदिक समाज कैसा था? तो ये चारागाह था। और उसके बाद मध्य समाज कैसा था? तो ये जो है जमींदारी था। आगे बढ़ते हैं, आ, आगे क्वेश्चन है, आ, दस, दस नंबर का क्वेश्चन है, ये भी मिलान ही करना है कि कौन कहाँ से मिलान करना है। मंडा है, दमदाबाद है, कालीबंगा है, राखीगढ़ी है, राजस्थान, एक तरफ हरियाणा, जम्मू कश्मीर और महाराष्ट्र, ये कहाँ पर है? ये मिलान आ जाता है, क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मांडा जो है वो जम्मू कश्मीर में है, दमदाबाद जो है वो आपका महाराष्ट्र में है, कालीबंगा जो है राजस्थान में है और राखीगढ़ी जो है वो आपका हरियाणा में है। आगे बढ़ते हैं, दधेरी एक पर्वतीय, दधेरी जो है एक पर्वतीय पर्वती हड़प्पा हड़प्पीय पूरा स्थल है। ये जो है आपका दधेरी वाला स्थल ये कहाँ पर है? ठीक है, तो ये जो है हमारा, एक मिनट, इसको मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, मैं आपको बताती हूँ। ये जो है आपका पंजाब में है, दधेरी जो है पंजाब में है, ये जम्मू कश्मीर में है, पंजाब में, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, तो मैं थोड़ा थोड़ा कंफ्यूज कर गई थी। तो ये है पंजाब का। एक उन्नत जल प्रबंधन कहाँ से, मतलब जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य कहाँ से मिला है? आलमगीरपुर से, कालीबंगा से, धौलावीरा से या लोथल से? तो ये हो जाएगा आपका धौलावीरा से। आगे बढ़ते हैं, सही कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए। कुछ क्वेश्चन है, आ, मतलब दिया है पटपारा जमाओ, खेतनौई जमाओ, बाघोरा जमाओ, सिहवाल जमाओ, ये जो है वही से संबंधित है, जबकि ये क्वेश्चन का नाम भी नहीं सुना है आदमी। तो ये जो दिया हुआ है कि कहाँ से ये संबंधित है, इसको भी देख लेते हैं। ये जो है इसका जो संबंध है आपका, सॉरी, ये का, मतलब इसको क्रमबद्ध करना है। तो पहले सिह सिहवाल जमाव है, उसके बाद पटपरा जमाव है, उसके बाद आपका बाघोर जमाव है, उसके बाद खेतौनी जमाव है, ठीक है। ये कोई उतना इंपॉर्टेंट नहीं था, बट ये बीपीएससी वाला और यूपीपीसीएस के लिए मतलब ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद हम देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा शुक्ल यजुर्वेद की संहिता से है? वाजनेय है, मैत्रायणी है, तैत्तिरीय है या काठक है? तो ये हो जाएगा आपका वाजसनेय, ठीक है, वाजसनेय। ऋग्वेद में कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अघन्य शब्द पुजारी के लिए, स्त्री के लिए, ब्राह्मण के लिए या गाय के लिए? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सभी जानते हैं।
तो इसका आंसर आप लोग खुद बताएंगे और ये आ, मैं भी बता देती हूँ, गाय के लिए। ऋग्वैदिक काल के प्रारंभ में निम्न में से किसे महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति समझा संपत्ति, वो भूमि थी, स्त्री थी, गाय थी या जल? तो ये पहले झग, जो झगड़ा होता था गाय को ही लेकर होता था, ये भी गाय है। गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? भगवत गीता में, अर्थवेद में, ऋग्वेद में या मनुस्मृति में? तो यह हो जाएगा आपका ऋग्वेद में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। चीनी लेखक भारत का उल्लेख किस नाम से किया है? फोको, फोकोकी या युनतु या सिकियापोनो या सीयू की। ये जो है युनतु, भारत का उल्लेख जो किया है किस नाम से किया है? युनतु, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको दिमाग में रखना ही पड़ेगा। उसके बाद फिर मिलान करना है। कुंभा, पारोश्री, सादानीरा, सतुद्री, इधर है गंडक, काबुल, रावी, सतलज। तो कुंभा जो है, कुंभा जो, कुंभा को काबुल कहते हैं। पारुश्री जो है वो हमारा हो जाता है आपका, पारुश्री किस नदी के किनारे है तो वो रावी हो जाएगा। सादानीरा आपका गंडक हो जाएगा, सतुद्री सतलज है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में मंत्र मिलता है किसका? अग्नि का, वरुण का, विष्णु का, यम का। वो थी अग्नि, ठीक है। उसके बाद देखते हैं निम्नलिखित में से वैदिक देवताओं में देवताओं में किसे उनका पुरोहित माना जाता था? अग्नि को, बृहस्पति को, धौस को, इंद्र को। तो वो थे बृहस्पति। हम आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो सब मैं निकाल के लाई हूँ, वो यहाँ पर आपको ए, बता रही हूँ ताकि आप लोग को, चाहे वो यूपीपीसीएस हो, बीपीएससी, सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो निकाल के लाई हूँ ताकि आपको माइंड में सेट रहे और वो क्वेश्चन आपको देखने के मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं। चौदहवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन हुआ है, वर्णन है कहाँ से प्राप्त हुआ है? एक बटना में, बेबीलोन में, बेसोटून में, बोगजो बोगोग्ज कोई में, ठीक है, बोगोग्ज कोई है, वो वैदिक देवी देवताओं का उसमें वर्णन किया गया है। इसका आंसर बोगोग्ज कोई है, ठीक है। वैदिक देवता इंद्र के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, उनको उनको क्या क्या कहा जाता था? इसे झंझावात के देवता और वर्षा के देवता दोनों कहा जाता था। आगे बढ़ते हैं हम, आपका ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, इसमें बोल रहा है कि कौन सा युग सुमलित नहीं है। ऋषभनाथ है, अष्टपाद सही नहीं है, वसुपूज्य है, शमशेद शिखर ये सही है, नेमिनाथ, उज्जयंत, महावीर, पावापुरी, यह मतलब इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है? तो वसुपूज्य जो थे शमशेद शिखर ये सही नहीं था, बाकी सब सही है। अष्ट अष्टमनाथ, अष्टपाद, ये सॉरी ऋषभनाथ, अष्टपाद, ये सब वाले क्वेश्चन सही है, एक गलत है इसमें वसुपूज्य, शमशेद शिखर। आगे बढ़ते हैं, आगे में हमको क्या देखना है? आदिनाथ, मालीनाथ, पार्श्वनाथ, मलीनाथ है, पार्श्वनाथ, संभवनाथ, इनको फिर से मिलान करना, वृषभ, अशभ, सर्प, जल कलश, ठीक है। सही उत्तर को चुनिए, इसमें मतलब आ, सही उत्तर मतलब किनको मिलान कीजिए। आदिनाथ किसे कहते थे? आदिनाथ है आपका वृषभ से जुड़े हैं। मलीनाथ किससे है? मलीनाथ जल कलश से। आपको पार्श्वनाथ किससे है? सर्प से। और शंभुनाथ किससे है? अश्व से। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस शैलकृत गुफा में ग्यारह सिरों को बौद्धिस्ट का अंकन मिलता है? ग्यारह सिरों का उल्लेख मिलता है अजंता में, एलोरा में, कान्हेरी में, कार्ले में। तो ये हमारा जो है वो हो जाएगा आपका कान्हेरी। आगे बढ़ते हैं, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म दीक्षित किए जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था जिसे धर्म के बारे में उपदेश दिए थे? आनंद है, मंगोलान है, मोगलान मोगलान है, सरिपुत है या सुबद है? तो वो हो जाएगा सुबद। निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल निरंजना नदी पर स्थित है? बोध गया, कुशीनगर, लुम्बिनी, ऋषिपत्तनम। तो ये हो जाएगा हमारा बोध बोध गया, ठीक है। वह प्रसिद्ध जैन आचार्य कौन थे जिनको अकबर ने बहुत सम्मानित किया था? चंद्र भरसूरी, पुष्पदंत, यशो यशोभद्र, हरि विजयसूरी। तो वो है हरि विजयसूरी। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा धर्म विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता है? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म, इस्लाम धर्म। तो वो हो जाएगा जैन धर्म। बुद्ध ने अपने जीवन के अंतिम वर्ष ऋतु कहाँ बिताई थी? श्रावस्ती में, वैशाली में, कुशीनगर में, सारनाथ में। वो हो जाएगा आपका वैशाली। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित शासकों में से कौन से निम्नलिखित शासकों में से किसके सिक्के ऊपर संकरण एवं वासुदेव दोनों का अंकित किया गया था? हुकिस है, कनिष्क है, समुद्रगुप्त है या अगाथोक्लीज है? वो हो जाएगा आपका हुकिस। हुकिस जो था इस पे संस्करण जो है वासुदेव संस्करण एवं वासुदेव दोनों को अंकित किया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस राजा के एक अभिलेख से सूचित में सू, सूचना मिलता है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ है? अशोक का, कनिष्क का, हर्ष का, धर्मपाल का। तो वो जो सबसे ज्यादा प्रभावित थे कौन थे? अशोक। तो वो हो जाएगा आपका अशोक। आगे बढ़ते हैं, शिव, विष्णु, गणेश और सरस्वती, ठीक है, ये इसको मिलान करना है। इधर चक्र, त्रिशूल, बीड़ा और रशी या फंदा, ये जो है आपको मिलान करना है। तो शिव जो है आपका हो जाएगा त्रिशूल से, विष्णु हो जाएंगे चक्र से, गणेश हो जाएंगे वीणा से, और वो हो जाएगा सरस्वती रसी या फंदा जो भी है। आगे बढ़ते ये उतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं था, लेकिन सेट में आने की वजह से आपको हम दे दिए। सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मनवंतर और वंशानुचरित संकेत किससे है? वेदों के और पुराणों के, उपनिषदों के या सूत्रों के। तो ये हो जाएगा आपका पुराणों के। आगे बढ़ते हैं कि कौन से महाभारत के तेलुगु अनुवाद में विख्यात है? ये हो जाएगा आपका मनन और टिकन, दो शब्द जो है इसको थ्री फोर करके याद करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और उसके बाद हम देखते हैं मत्स्य, कुरु, सूरसेन और अस्मक, ये मिलाना है राजधानी। ये पूछता ही पूछता है, हर एग्जाम का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहीं कहीं पूछ देगा कि मत्स्य का राजधानी कहाँ है, कुरु का राजधानी कहाँ था, मतलब ये से करके पूछता है। मथुरा, पोतन, विराटनगर, इंद्रप्रस्थ से मिलान करना है। तो इसको हम देखते हैं, मत्स्य जो है विराटनगर से, कुरु जो है इंद्रप्रस्थ से, सूरसेन जो है मथुरा से, अस्मक जो है पोतन से। आगे बढ़ते हैं, आपका हो जाएगा छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित कहाँ था? तो ये हो जाएगा आपका पश्चिम उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में, राजस्थान में, बुंदेलखंड में, रुहेलखंड में, तो ये हो जाएगा राजस्थान। ये क्या है? राजस्थान, वो, वो जो है आपका राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने हिरण्यगर्भ धार, धार्मिक कार्य कराया था? ठीक है, मयूर शर्मन, हरिश्चंद्र और दंती दुर्ग या हर्ष। तो ये हो जाएगा आपका दंती दुर्ग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था? नियाक्ष, अनेसिक्रिटिस, डायमेकस या अरिस्टोबुल्स। तो ये जो है डायमेकस जो है सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था। अब आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से अशोक का कौन सा शिलालेख धार्मिक संश्लेषण के बारे में कर, कहता है कि ये उसमें धार्मिक उल्लेख किया गया है? ग्यारहवां है, बारहवां है, तेरहवां है या द्वितीय है? तो वो जो है आपका बारहवां है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं आपका मौर्य काल में एग्रोनॉमी अधिकारी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? मापतौल से, प्रशासन प्रबंधन से, मार्ग निर्माण से या राजस्व से? तो ये हो जाएगा आपका मार्ग <coughs> सॉरी मार्ग निर्माण से। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित अभिलेखों में से किस में अशोक का नाम उल्लेख किया गया? गुर्जर में, गुर्जर में, अहरौरा में, ब्रह्मगिरी में या सारनाथ में? तो ये हो जाएगा गुर्जरा में, ठीक है। उसके बाद बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से राज्य की सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य का सातवां अंग कौन है? जनपद, दुर्ग, मित्र या कोष? तो वो हो जाएगा आपका मित्र। आगे बढ़ते हैं, मौर्य काल में सीता का तात्पर्य क्या होता था? एक देवी, एक धार्मिक संप्रदाय, राजकीय भूमि से प्राप्त आय या ऊसर भूमि? तो ये हो जाएगा आपका राजकीय भूमि से प्राप्त आय। अशोक का समकालीन तुर्मय कहाँ का राजा था? मिस्र का, कोरिथ का, मिसोडेनिया का, सीरीज का? तो ये हो जाएगा मिस्र का। आगे बढ़ते हैं, अशोक के निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें दक्षिण भारतीय राज्य का उल्लेख है? तृतीय मुख्य शिलालेख में, द्वितीय में या नवा में या प्रथम में? तो वो हो जाएगा आपका द्वितीय शिलालेख है जिसमें दक्षिण भारत के राज्यों का उल्लेख है। निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें अशोक का अभिलेख भी पाया जाता है? महाक्षत्रप रुद्रदमन का जूनागढ़ अभिलेख में, गौतमीपुत्र शातकर्णी से संबंधित नासिक प्रशस्ति में, खारवेल का हाथी गुफा या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसमें पहला हो जाएगा आपका महाक्षत्रप रुद्रदमन का जूनागढ़ अभिलेख में। उसके बाद हम देखते हैं निम्नलिखित स्तूपों का सही तथाक्रम, मतलब इसको सजाना है तो हम सजा देते हैं एक ही बार में। सबसे पहले भरहुत, तब सांची, तब अमरावती, तब धमेख। अगर आएगा तो ये बीपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एसआई में ऐसे नहीं पूछता है, अगर पूछ दिया तो आप बना लेंगे। उसके बाद देखते हैं बिना बेगार के किसने किसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराया था? चंद्रगुप्त ने, बिंदुसार ने, अशोक ने या रुद्रदामन प्रथम ने? तो ये हो जाएगा आपका रुद्रदामन प्रथम ने। आज हम आप लोग को 50 क्वेश्चन करा दिए और नेक्स्ट वीडियो मैं कल डालूंगी। मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आज जो है बिहार एसआई, यूपी पीसीएस और चाहे वो कोई भी पीसीएस हो या कोई भी आपका पुलिस का एग्ज़ाम हो, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मैं आज ये वीडियो यहीं पर समाप्त करती हूँ और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसे सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आप लोग को समय समय से नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank you so much मेरे वीडियो देखने के लिए। मैं अब वीडियो को समाप्त करती हूँ।
So so.